तुटोरियल्स में पुना आप सवी का स्वाधत थाएं मैं हूँ मुनमुन शर्मा आज का क्लास हम लोगों का धारित हैं आवर्धन के बारे में आवर्धन का धैन हम लोग इस वीडियो में करेंगे आप सभी को याद होगा कि हमने आपको दर्पन चेप्टर में भी आवर्धन के बारे में बताया था आवर्धन के बारे में हमने वहां भी बताया था कि परतिविम्द के उचाई तथा बश्तु के उचाई के अनुपात को हम लोग आवर्धन कहते हैं यहां भी परिभासा वही रहेगा लेकिन कुछ चेंजिंग होगा जैसे वहां पर हम लोग आवर्धन का एक और सुत्र प्रात किये थे एम इज इक्वल टू माइनस भी बाई यू लेकिन यहां पर जो आवर्धन का सुत्र हम लोग प्रात करेंगे सब्सक्राइब दिस्टैंस मुरेया और यू को वास्थ दूरी ॉप्जिप धिस्टैंस कातेishi तो सबसे पहले हम लोग परिवासा पर ध्यान देते हैं अब अर्दन को मेगनी फिकेशन करते हैं तो क्या परिवासा वही परिवासा चुकी यहां पे लेंस की बात हो रही है तो लेंस में हम लोग कैसे परिवासा देंगे किसी लेंस में परतिवीम की उचाई तथा बस्तू क कि उचाई को वस्तु को हम लोग बीम्ब भी करते हैं तो वस्तु के जगा अपर बीम्ब भी लिखा जा सकता है कि तो किसी लेंस में पर्ट बीम्ब की उचाई तथा वस्तु की उचाई के अनुपात को लेंस का वर्धन करते हैं इसे एम से सुचित करते हैं आवर्धन को हम लोग किसे सुई करते हैं, और चुकि यह एक अनुपातिक रासी हैं, इसलिए इसका कोई मात्रक नहीं होगा, इसलिए इसका कोई मात्रक आवर्धन का कोई मात्रक नहीं होता है, यानि आवर्धन बराबर परिभासा से हम लोग जो शुत्र प्राप करेंगे, पर्ति बिम्ब क्यों चाहि बाता वस्टू की, अब पर्ति बिम्ब क्यों चाहि को हम लोग H dash भी मान सकते हैं, और वस्टू क्यों चाहि को क्या मानेंगे? H, अगर पर्ति बिम्ब क्यों चाहि H dash मानेंगे, और वस्टू क्यों चाहि H मानेंगे, तो हम लोगों का फर्मुला ह जाएगा एच डैस अपान एट और यदि प्रतिविंद क्यों चाहिए को ज़्य हम लोग एच टू मानेंगे और वस्तु क्यों चाहिए को एच वन मानेंगे तो आवर्धन का सुत्र क्या हो जाएगा एच टुबाई कोई कोई किताब हडाशों और एक के रूप में आवजन करता है कोई किताब एस्टु अपन एकवन करूप में जनेरेट करता है तो आप दोनों में से कोई भी सुत्र लिख सकते हैं, याद कर सकते हैं, नोट, वस्तो दोरी तथा परत्विम दोरी भी के रूप में, आवर्धन का सुत्र हम लोग प्राप करेंगे, इसके पहले हमने बताया था कि दर्पन में हम लोग सुत्र प्राप किये थे, M is equal to minus B by U, और यहाँ पर बस्तो दोरी तथा परत्विम दोरी के रूप में जो अवर्धन का सुत्र होता है, M is equal to B by U, plus B by U, यहाँ पर plus छिपा हो है, पर लिख दी सकते हैं, और नहीं भी लिख सकते हैं, तहीं सुत्र का हम लोग सत्य आपन करेंगे कि आपका ऐसे आता है, M is equal to plus B by U, सुत्र को हम लोग यहाँ पर प्राप करेंगे, सत्यापित करेंगे कि M is equal to plus B by U, क्यों होता है, तो इसको हम लोग प्राप करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर रियर डाइग्राम पर आते हैं, सबसे पहले चित्र हम लोग समझते हैं, हमने क्या किया है कि एक वस्तु A-B ले करके उसको A-F-1 तथा 2-F-1 के बीच में रखा है तो जाहिर सी बात है कि इसका पर्तिभीम कहां बनेगा 2-A-2 तथा अनौन के बीच में बना है जैसा कि चितर से फस्पस्ट है है न जी तो पर्तिभीम का जो अकार होता है इस कंडिशन में वस्तु से क्या होता है बड़ा होता है तो इसका नक्सत आपन करने के लिए हमने फिगर के हिसाब से यहां पे स्टेट्मन लिखा है जैसा है दिया गिरभा है माना कि एमिन एक उत्तलें से एमिन को हम लोगों ने उत्तलें सपोज किया है जिसमें वस्तु को टू एफ़ान तका एफ़ान के बीच रखने से उसका पर्तिभीम टू एफ़ान के बीच बना है जैसा कि आप चित्र में देख सकते हैं नई करती है जिन परिपाती के अनुसार हम लोग सब निवधारी करेंगे ओ ए हमने बोला था कि लेंज के परकासिये केंद्र और वस्तु के बीच की दूरी को हम लोग क्या कहते हैं वस्तु दूरी कहते हैं क्रोपा थी अद्र वार एपर नहीं लोग वस्ट है लेकिन यह जो है वाम हुल बिन्दू यानि परकास यह चलाएं के बाये तो उसके हम लोग त्वाइं करेंगे पना चिब हो गैश्ट पीर शुग लिदाजहत बना निडिवाया जाने मिलोग और प्रतिभिमब के बीच की दूरी को हमलो क्या कॉणते हैं ऐसे फ़ह घाहने जींदेज इसके बाद ओ हमने आपको बताया था कि लिपरका का इनासी अम्हुवाद होता है दूसरे फोक्वंक। होता है। इसे बाद O f2 हमने आपको को बताया था कि लेंस के परकास ये के अंदर और दूसरे फोकस बिंदू के बीच की दूरी को हम लोग क्या कहते हैं कि फोकस दूरी कहते हैं तो ओ चुशनी नहीं होगा कि मूफा सभगा सरा और कि कुछाइब आए उसकी कि पमीधर देर्फ रोंगे हम लोग जो की, मंदल को बांटी ह aware इसले बांट हैं उसको कि में लेते हैं पलौस देंज को सतका हैं और स्थिपी έिज कुछा हैं परतिविम की उचाई कहेंगे और वाद चुकि मुखक्ष के मीचे हैं इसलिए उसके पार आगे करेंगे दो हम लोग तर्भूज की चरचा करेंगे दोनों तर्भूज समरूप है तो यहां कि आप लिखेंगे आप दो दो तिर्वोज हम दिस तिर्वोज का में इन करते आप देखिएगा, तिर्वोज B-E-U, ताथा तिर्वोज B-E-U, ताथा तिर्वोज B-E-U-मे, ठीक है, दोनों तिर्वोज में हम चर्चा करते हैं, किसमें किसमें, B-E-U, और B-E-U-मे, ध्यान से देखना है, हम लोग दोनों तिर्वोज को समरूप सिर्व करने जा रहा है, आप पर यह आगे, देखेंगे ताम लोग को क्या मिलेगा, देखो, हम लोग को सकते हैं, कि वस्तु को हम लो क्या रखते हैं, वस्तु को क्या रखते हैं, तो हम लोग सकते हैं, एंगिल B-E-U-E-U-E-U-E-U-E-U-E-U-E-U-E-U-E-U-E-U-E-U-E-U-E-U-E-U-E-U-E-U-E-U-E-U-E-U-E-U-E-U-E-U-E-U-E-U-E-U-E-U-E-U-E-U-E-U-E-U-E-U- बराबर होंगे 90 डिगरी कोंगे तो बराबर हो सकते हैं बराबर हैं अब देखिए ये कौन और ये कौन सबसे परले तिर्फुझ आप लोग ऐदेंटिफाइए कर सकते हैं B, A, O या तिर्फुझ हुआ और दूसरा तिर्फुझ B, A, O, A तिर्फुझ हुआ तो अब उसके बा तो क्या होगा यहां पर फिर हम लोग लिखेंगे बी डैस ओ यह कुन और यह कुन दोनों आपस में बराबर होते हैं अब किसी भी दो तिर्भू जो मैं यदि तुल्ला करने पर दो कुन आपस में बराबर हो जाए तो दोनों तिर्भूज सम्रूप कोते हैं कौन सम्रूपता से डबल ए सम्रूपता से ए ए सम्रूपता से ट्रीपल ए भी सम्रूपता कह सकते हैं क्यांकि किसी भी दो तिर्भूज की अगर दो को नापस में बराबर हो जाए तो तीसरा को नापस में बराबर होगा है have any problem? यहां पर लिखान गे, so ट्रेंगी, B, A, O, similar ट्रेंगी, यह हमलोग A, A के बराभर किया हैं, यहां पर क्या लिखांगे, B'daş, A'daş और, O, O के बराभर किया है, तो, O होगा, have any problem? अब हमलोग ग्वार करेंगे, this implies that आगे आप पढ़ियगा हम आपको पढ़ाएंगे समुरूप तिर्हूज के बारे मैं तो सम्रूपतिर्वुज, या क्वोन सम्रूपता हुगा uh marvel AA Пон Betsy पनुरूल होता है कि समुरूप तिर्हुज की संगत हुज़ा होते हैं समानोपाथी होते हैं तो इस तिर भूस का हम लोग लंब देखते हैं, लंब यानि जो लंब वा तो जो रिखा हैं, यानि हम लोग क्या कह सकते हैं? A, B, और इसमें का हम लोग आ, या उसका पहले हम लोग देखते हैं, या जैसे भी A, B, अपन क्या लिखेंगे? A, A dash, B dash, is equal to, इसका हम लोग लेता हैं, अधाब, तो O, A, अपन क्या होगा? O, A dash, have any problem? O, A upon, O, A dash, या जो आम लोग समरूपता लिखते हैं, यहां पर आरे चे समरूपता भी लिख सकते हैं, have any problem? आप देखिए, हम लोग चाहा हैं, तो A, B के जगा अपर क्या लिख सकते हैं? H, और A dash, B dash के जगा अपर हम लोग क्या लिखेंगे? बोलो, H dash dash लिखेंगे, और यह वाला देखिए, इसको हम लोग O, A को क्या लिखेंगे? O, A आप देखिए, O, A को हम लोग? माइनस U लिखेंगे, O, A को क्या लिखेंगे? माइनस U, और O, A dash को क्या लिखेंगे? पलास B, क्या लिखेंगे? लेकिन यहां भी देखिए, A, B को पलास एज, और A dash, B dash को हम लोग यहां पर क्या लिखना चाहिए? माइनस U, और O, क्या होगा? क्योंकि यहां नीचे बना है, तो इसलिए यहां पर क्या लिखेंगे? माइनस U, और O, A dash dash लिखेंगे? अब यह लिखेंगे? जब इसको सर्व हम लोग करेंगे, तो इसको उपर लिख सकते हैं, दोलों को चेंज कर सकते हैं, तो इदार भी माइनस, इदार भी माइनस है, तो बाइस यहां होगा, तो क्या हो जाएगा? पलास हो जाएगा, यहां बहुत वर्फ कर सकते हैं, हम लोग क्या करते हैं, कि समा इक्वर्टो क्या होगा? इू, एक्च दैस्ट, मिलेगा? आम देखिये, इसको जब हम लोग सर्व करेंगे, या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, किसी को भी आगे पीछे, हम जी से क्या चा रहा हैं? कि इू, इसको पॉले लिख रहा है, इसको करणा लिख रहा है? देखा numerator अ cuálिप में लिख रहा है, बोल यह कोई प्रोग्म है, अब क्या कर रहा है कि इसको इठान वहरा हैं, फिर इठान फिर差 स्कूला रहा हैं, तो या क्या हो जाएगा? वws भी वह हो जाएगा, हास इत्ताइश के प्रफ इत्त को हम लोग ला दिये और में को प्रीक तरफ यू को दिये हो हम इसके बाद वालव ऑब क्ड़ा करेंगे हैं यहạtश अपने जीक वादे में हम लोग जानते हैं क्या लिख सकते हैं अभी हम लोग ओपर परिभास से हम लोग जेनल किये हैं प्राप किये हैं आप और रहाब बराबार एच डैस बता है आप इनए पर्रोग्लेम तो है ट्रश अपन ही चिजगा पर हम लोग क्या लिख सकते हैं एम पस्तो एम इस इक्वल तू भी वाइव हो गया कि नहीं इसके बदलें आम लोग एम लिख सकता है क्योंकि आब अर्धन का सुत्र होता है परिभासा से जो हम लोग सुत्र प्राप करते है एट डैस अपान एट तो इसने उसके जगा पर हम लोग क्या लिख दें तो एम इस लोगा क्या लिखसना आ इस प्रोवर्य छाया य्वा झाल करता है प्राप्ट